नाराज क्यों होते हो?
सो welcome back guys, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे और आप जो वीडियो देख रहे हैं इसी वीडियो का ट्यूटोरियल है। इस वीडियो का रिक्वेस्ट एक भाई ने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम किए हुए हैं, तो थैंक यू सो मच सबसे पहले आप सभी को। और ये वीडियो रिक्वेस्ट करने के लिए चलो वीडियो को ध्यान से देखना, बहुत ही यूनिक है, बहुत ही कमाल का है। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। चलो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले प्लस करते हैं और नौ सोलह का रेशियो ले लेंगे। रेजोल्यूशन में सेवन ट्वेंटी, फ्रेम रेट में थर्टी ले लो, बैकग्राउंड में ब्लैक ले लो और क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपने एक फ़ोटो को ऐड करो, जो फ़ोटो आप बैकग्राउंड में दिखाना चाहते हो और जो फ़ोटो फ़ोटो स्लाइड करना चाहते हो, ठीक है। तो प्लस करते हैं और मीडिया पे जाते हैं गाइस। मीडिया पे जाने के बाद अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड करेंगे गाइस। तो गाइस ये वाला फ़ोटो मैंने ऐड कर दिया है। फ़ोटो ऐड कर देने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट कर लो, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थर्ड वाला ऑप्शन लेके थोड़ा सा इसको फ़ोटो को जूम कर लेना है ताकि यहाँ पे आप अपना और ये थोड़ा सा और ऊपर हम लोग कर लेते हैं कुछ इतना, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, इतना फ़ोटो एडजस्ट कर लेने के बाद अब आपको करना क्या है, ये मूव, ये जो प्लस वाला जो ऑप्शन दिख रहा है ना इस लेफ्ट में, इसको क्लिक कर लो एक बार। इसके बाद से इस एरो की मदद से, ये वाला एरो की मदद से क्लिक करो तो लास्ट में फ़ोटो को लास्ट में चले जाओगे, एक और प्लस लगा दो, ठीक है। अब लेफ्ट से राइट करना चाहते हो या राइट से लेफ्ट करना चाहते हो, अगर राइट से लेफ्ट करना चाहते हो तो शुरू वाला जो प्लस लगा है इसको आपको राइट में रखना होगा इधर, ठीक है, राइट में रख दो इधर से, ठीक है। अब इसके बाद से लास्ट वाला पे चले जाओ और लास्ट से इसके इधर में लेके आओ हल्का सा, क्लियर है गाइस, देख लो। अब ये देखोगे फ़ोटो तो आपको बहुत ही स्मूथली यहाँ से फ़ोटो स्लाइड होना स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर है गाइस, ये फ़ोटो स्लाइड वाला आप सीख गए हैं। अब आपको प्लस करना है, मीडिया पे जाना है और अपना गैलरी से एक वीडियो को ऐड करना है गाइस जिसका साउंड हमको चाहिए। तो ये वाला वीडियो है। अब थ्री डॉट पे क्लिक करके एक्सेक्ट ऑडियो कर देंगे, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट करेंगे और आपको ये गाना को क्लिक करके होल्ड रखोगे और नीचे मिला के छोड़ देना है, ठीक है। अब लास्ट में चले जाओ, फोटो पे क्लिक करके स्पीड की मदद से इसको बढ़ा दो। क्लियर है गाइस, देख सकते हो। सबसे पहला वर्ड है नाराज़ क्यों होते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक एक पहला वर्ड है, आप एक बार सुन लेना, देख लेना, ठीक है, ध्यान से देखना। सबसे पहला काम आपको करना है, ये प्लस करना है, ये शेप वाला ऑप्शन पे चले जाना है गाइस और आपको एडिट शेप पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद से साइज को थोड़ा सा बढ़ा लेना है आपको, ये देख लो साइज को आपको इतना बढ़ा लेना है, ठीक है, हो गया। अब ये हंड एक्स है, वाई, वाई पे क्लिक कर लो, वाई पे क्लिक कर लेने के बाद इधर से आपको कम करना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। ध्यान से देखो गाइस, जो अंडरलाइन आप देखे थे ये है। अब ये यहाँ से बैक करो, कलर पे क्लिक करके वाइट पे क्लिक कर दो और एक बार स्क्रीन पे टैप कर दो। अब देख लो ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। इसको नीचे में ला के गाइस हम लोग यहाँ पे रखेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसको और भी छोटा बड़ा आप चाहे तो कर सकते हैं, ये मेन नियम यही है, बस ये हो गया।
अब इसमें एक शैडो इफेक्ट लगाना है तो इस पर क्लिक कर लेते हैं, बॉर्डर एंड शैडो पे जाकर थर्ड वाला ऑप्शन ऑप्शन लेके इसको ऑन कर देंगे, थोड़ा सा इसको बढ़ा लेंगे, ठीक है, हो गया क्लियर। अब दोनों साइड में एक हार्ट का फिगर लगाना है जो वाइट कलर का हो, तो प्लस करते हैं और शेप में ही आपको यहाँ पे हार्ट मिल जाता है गाइस, ये वाला देख सकते हो, इसको क्लिक कर लेते हैं, कलर पे क्लिक कर लो, वाइट कर लो, क्लियर है। अब इसको सिंपल सा आपको छोटा कर देना, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, थर्ड वाला ऑप्शन पे जाओगे और इस तरीके से इसको छोटा करना है, ये देख लो। अब इसके यहाँ पे आना, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे, इसको एक एक को इस साइड में रख देना है और यहीं से आपको एक शैडो लगा दो, हो गया। अब इसी को एक बार और कॉपी कर लो, डुप्लीकेट लेयर कर लो, यहाँ से डुप्लीकेट हो गया। अब इसको क्लिक करना है और इसको राइट में रख देना है गाइस, ठीक है, यहाँ पे। I hope कि यहाँ तक एकदम क्लियर हो गए होंगे आप। ये देख लो, अब ये तीनों को सिलेक्ट करो, वन टू थ्री, ठीक है, लेफ्ट साइड में सिलेक्ट कर लो और ये सिलेक्ट थ्री लेयर जहाँ लिखा हुआ है ऊपर में देख लो, तो यहाँ पे सबसे पहला जो पहला जो ऑप्शन है इसी को सिलेक्ट कर लो। अब ये तीनों वन हो जाएगा, एक हो जाएगा। अब इसको भी लास्ट तक हम लोग कर देते हैं, हो गया। अब ये पहला जो वर्ड है कि नाराज़ क्यों होते हो, तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग नाराज़ क्यों होते हो। ध्यान से देखो गाइस, नाराज़ क्यों होते हो, ठीक है, हो गया। अब ये अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर लो, बीचों बीच आ जाएगा। कलर पे क्लिक करके वाइट कलर को चूज़ करो, रोबोट रेगुलर पे जाना है गाइस, और ये वाला फॉन्ट मैं यूज़ किया था, ये वाला फॉन्ट ले लो। 18 पीटी पे जानी है, इधर से आपको थोड़ा कम करके 14 कर देनी है, ओके पे क्लिक करना है और मूव एंड ट्रांसफॉर्म की मदद से इस टेक्स्ट को यहाँ पे हम लोग अच्छा से एडजस्ट कर देंगे गाइस, ठीक है। ये देख लो, क्लियर है गाइस यहाँ तक का। अब आपको ये सबसे पहला कहाँ तक आपका पहला वर्ड है वहाँ तक इसको एडजस्ट कर दो, सबसे पहला काम। अब इसमें पहला इफेक्ट लगाएंगे, इस पर क्लिक करते हैं, इफेक्ट पे जाते हैं, ऐड इफेक्ट पे जाते हैं, टेक्स्ट पे जाएंगे, यहाँ से टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाएंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लेंगे। टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाने के बाद थोड़ा सा इसको बढ़ा लेंगे, 14 कर लेंगे, ओके कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें एक move and transform zoom in zoom out का इफेक्ट लगाना है, तो इस पर क्लिक कर लेते हैं, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाते हैं, थर्ड वाला ऑप्शन पे जाते हैं। सबसे पहले एक शुरू में प्लस लगा दो, इसके बाद से एग्जैक्टली एकदम बीचों बीच में एक प्लस लगा देना है, एग्जैक्टली उसके बाद से एकदम लास्ट में प्लस लगा देना है। जो सबसे शुरू में लगाए हो इसको आपको इधर से जूम करने हैं, ये देख लो स्क्रीन के बराबर एकदम होना चाहिए, इतना जूम कर लो। इसके बाद से दूसरा नॉर्मल रहेगा, बीच में रहेगा, और तीसरा भी हम लोग को स्क्रीन के बराबर जूम करना है, देख लो दोनों स्क्रीन में सट जाए, बस छोड़ देना है। अब इन दोनों के बीच में एक कर्व लगाना है, तो कर्व पे आ जाओ, इसको इतना बढ़ा दो, इसको इतना बढ़ा दो, ठीक है, ये देख लो।
अब इन दोनों का दो, दोनों के लास्ट वाला दोनों के बीच में आके इसको नीचे करना है। अब ये इफेक्ट देखोगे तो कुछ इस तरीके से इफेक्ट आपको देखने को मिलता है। क्लियर है, इतना काम हो गया। अब इसी पे क्लिक कर लो, इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, ब्लर पे जानी है। यहाँ से मोशन ब्लर को ले लो, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लो, मोशन ब्लर को क्लिक करके इधर से फुल कर देना है, ठीक है। अब ये दूसरा इफेक्ट देख लो तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, थोड़ा सा फ्लैश इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। हो गया। अब आपको एक काम और करना है जो मेन है इस वीडियो के लिए, तो इस पर क्लिक करते हैं गाइस। क्लिक कर लेने के बाद आपको इफेक्ट पे जाने हैं, ऐड इफेक्ट पे जाने हैं और ये जो आप ऑप्शन देख रहे हो ये ब्लर वाला, ब्लर वाला पे जाओगे, यहाँ से एक ऑप्शन मिलता है डायरेक्शनल ब्लर। डायरेक्शनल ब्लर को ले लो, स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लो। डायरेक्शनल ब्लर को ओपन करना है गाइस, यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना है। शुरू में एक प्लस लगाना है और प्लस लगाने के बाद इसको इतना करके बढ़ा देना है, ठीक है। इसको लगभग 40 के करीब बढ़ा दो, 40 हो गया। अब ये थोड़ा सा थोड़ा सा आगे बढ़ना है, यहाँ पे प्लस कर देना है और इसको वापस से हम लोग को जीरो करना है ताकि टेक्स्ट का जो टेक्स्ट जो है दिखाई देने लगे। क्लियर है गाइस, देख लो। अब इसके बाद से यहाँ पे भी एक प्लस लगा देना है पहले जो जीरो रहेगा और लास्ट में प्लस लगाना है। इसको हम लोग को भी 40 कर देना है, जैसे हम लोग शुरू में 40 किए इसको भी हम लोग को 40 करना है। हो गया, ये देख लो। अब यहाँ से बैक करते हैं। बैक कर देने के बाद अब इसमें एक और इफेक्ट लगाएंगे। ये जो ये जो ब्लर है डायरेक्शनल ब्लर, वो आपको क्लियर उतना दिख नहीं रहा है, तो उसको दिखाने के लिए इफेक्ट पे जाओगे, ऐड इफेक्ट पे जाओगे और यहाँ से कलर एंड लाइट पे चले जाओ। यहाँ से एक्सपोजर एंड गामा को ले लो, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लो। अब देखो वो कलर आपका दिखेगा। एक्सपोजर एंड गामा को ऑन कर देना है गाइस और ये देख देख सकते हो एक्सपोजर को इधर से आपको बढ़ा के वन रख देने हैं। ये देख लो वन हो गया। अब ये आपको पूरा क्लियरली देखेगा जो इफेक्ट आप लगाए हो, देखो कितना क्लियर लग रहा है। इसको और भी आप चाहो तो इसको बढ़ा सकते हो, ठीक है, और नहीं तो आप अपने हिसाब से इसको छोड़ सकते हो। तो एक बार मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ, साउंड को ऑफ करता हूँ यहाँ से और एक बार पूरा इस टेक्स्ट को दिखाता हूँ। तो देखो कुछ इस तरीके से दिख रहा है जो बहुत ही यूनिक लग रहा है। क्लियर है। अब ये हो जाने के बाद आपको गाइस एक बार और मैं दिखा दूँ, और डायरेक्शनल ब्लर पे जाके इसको आप और भी चाहो तो इतना बढ़ा सकते हो ताकि ये और भी स्पीड में जाएगा। 77 कर देते हैं तो एकदम स्पीड में जा रहा है, ठीक है। इधर से भी सेवेंटी सेवेंटी सेवन कर देते हैं। तो ये है क्या है कि अगर आप इस तरीके से करोगे, प्रैक्टिस करोगे थोड़ा और भी क्लियर हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। ये देख लो, क्लियर है गाइस, देख लो हो गया। अब दूसरा लिखने के लिए यहीं पे क्लिक करना है, इसको कॉपी लेयर कर लेना है और दूसरा जहाँ पे आपका वर्ड स्टार्ट होता है वहाँ से पेस्ट कर दो, वर्डिंग को चेंज कर दो। इस वीडियो में मैंने एक ब्लैक स्क्रीन वीडियो यूज़ किया है, तो उसको कैसे ऐड करना है चलो ऐड करके दिखा देते हैं कैसे यूज़ करना है, ठीक है।
अब गाइस देख सकते हो ये, ये एक ब्लैक स्क्रीन वीडियो है, मैं ले आया हूँ। इसको क्लिक करना है। सबसे पहले तो इसको जूम कर लेना है थोड़ा सा कि पूरा स्क्रीन में फिट हो जाए। इसके बाद से ब्लेंडिंग पे जाओगे, लाइटिंग पे जाके इसको स्क्रीन पे सेलेक्ट कर देनी है। अब ये वीडियो पूरा का पूरा बन के रेडी हो गया है। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। देखो कितना यूनिक, कितना कमाल का लग रहा है। और ये सारे टेक्स्ट लिख लेने के बाद ही ये लगाना, और ये लगाओगे तो थोड़ा सा और छोटा पड़ेगा, तो एक बार कॉपी कर लेना। जहाँ पे ये ब्लैक स्क्रीन वीडियो ख़त्म हो रहा है यहीं पे आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। मतलब जहाँ जहाँ पे लास्ट हो रहा है वहीं से आपको स्टार्टिंग पे पेस्ट कर देना है और यहाँ से कट कर देना है। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, बहुत ज़बरदस्त लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, thank thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all, जय हिंद दोस्तों। इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पर जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट कर दोगे, वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा।